बच्चों, आज हम हल करेंगे कक्षा छः व सात का कार्यपत्रक नंबर 22। इस कार्यपत्रक में हम तीन अंकों तक की संख्याओं के जोड़ की समझ विकसित कर पाएंगे। तो यहाँ पर हमें ये पहला सवाल दे रखा है, हल कीजिए। इसमें है पाँच सौ अड़सठ में जोड़ने हैं तीन सौ नौ। तो हम यहाँ ये हमें एक सवाल करके दिखा रखा है, इसी तरह से हम आगे के सवालों को करेंगे। तो यहाँ देखिए आठ प्लस नौ होंगे सत्रह, सत्रह का सात यहाँ लिख दिया, एक हासिल छः और जीरो को जोड़ा तो छः और ये एक हासिल सात, पाँच प्लस तीन जोड़े तो कितने हो गए आठ। तो ये आ गया दोनों को जोड़ आठ सौ सतहत्तर। इसी प्रकार से आगे देखिए अगला सवाल, छह सौ तिहत्तर प्लस दो सौ उन्यासी, इनको हम आपस में जोड़ेंगे तो आएगा देखो तीन में नौ जोड़े तो बारह, बारह की एक हासिल, सात प्लस आठ जोड़े तो कितने आ गए पंद्रह, और पंद्रह में एक हासिल लगाई तो कितने आ गए सोलह, सोलह का छह यहाँ लिख दिया, एक हासिल, छह प्लस दो आठ और एक हासिल जोड़ी तो कितने हो गए नौ। तो ये दोनों का योग आया नौ सौ बासठ। तीसरा सवाल देखिए, आठ सौ पिचानवे में जोड़े पाँच सौ सड़सठ, तो पाँच प्लस सात जोड़े बारह, बारह का दो हासिल लगी एक, नौ प्लस छः पंद्रह, पंद्रह और एक हासिल का छः, आठ प्लस पाँच तेरह और एक हासिल जोड़ी तो कितने हो गए चौदह। चौथा सवाल देखिए इसी का, नौ सौ छियालीस में जोड़ना है तीन सौ साठ, तो यहाँ देखो छः प्लस जीरो छः, चार प्लस छः जीरो और नौ प्लस तीन बारह प्लस एक हासिल लगी तो कितने हो गए तेरह। इस तरह से हमने ये पहला जोड़ का सवाल हल कर लिया। अब हम देखते हैं प्रश्न नंबर दो, विस्तारित रूप में लिखकर जोड़ करें। तो यहाँ पर 655 प्लस 312 इसमें जोड़ने हैं। 655 में 312 हम जोड़ेंगे तो ये कितना आ जाएगा, हम पहले इसको विस्तारित रूप में लिखकर देखते हैं। देखो 655, 600 को 55 को हमने विस्तारित रूप में लिखा, इकाई का अंक पाँच का पाँच आ गया, दहाई का अंक आ गया पचास और सैकड़ा का अंक आ गया 600। यहाँ देखो सैकड़ा के बाद दो संख्या है तो दो जीरो लगा दी, ढाई के बाद एक संख्या है तो एक जीरो लगा दी, इकाई अकेला ही है इसलिए अकेला आ गया। इसी तरह से 312 में इकाई का अंक है दो, ढाई का अंक है एक और सैकड़ा का अंक है तीन, तो तीन के साथ दो जीरो आ जाएगी तीन सौ प्लस एक के साथ एक जीरो आ जाएगी दस प्लस इकाई का अंक दो। इनको आपस में जोड़ा पाँच प्लस दो सात, साठ, पचास प्लस दस जोड़े तो कितने हो गए साठ, छह सौ प्लस तीन सौ कितने हो गए नौ सौ, और इन तीनों को जोड़ा नौ सौ प्लस साठ प्लस सात तो हो गया नौ सौ सड़सठ।
तो 655 प्लस 312 का योग आया छह सौ सड़सठ। ये हमें करके दिखा रखा है सवाल। इसी तरह से हम इसका ये अगला वाला सवाल है, दूसरे ये दूसरा सवाल है, इसको हम हल करेंगे। देखो सात सौ चौरासी में दो सौ पंद्रह जोड़ना है तो कितना आएगा, हम पहले ये करके देखते हैं, नौ सौ निन्यानवे आएगा। तो सात सौ चौरासी को हमने लिखा सात सौ प्लस अस्सी प्लस चार, चार इकाई के अंक पर है तो चार लिखा, ढाई को हमने एक जीरो लगा के लिखा है तो ये कितना हो गया अस्सी। इसी तरह से सैकड़ा का अंक लिखा हमने, इस सैकड़ा के बाद दो संख्या है तो दो जीरो लगा दी, सात सौ। दूसरा सवाल इसी का देखो, ये दो सौ पंद्रह को लिखा है दो डबल जीरो, तो दो सौ प्लस एक के बाद एक जीरो और पांच का पांच, इनको जोड़ा चार प्लस पांच नौ, अस्सी प्लस दस नब्बे, सात सौ प्लस दो सौ कितने हो गए नौ सौ। तो इन नौ सौ प्लस नब्बे प्लस नौ को जोड़ा तो कितना हो गया नौ सौ निन्यानवे। तो इन दोनों संख्याओं का योग आया है नौ सौ निन्यानवे। छह सौ सैतालीस प्लस एक सौ बावन को हमें जोड़ना है तो कितनी संख्या आएगी देखो, छह सौ सैतालीस को हमने विस्तारित रूप में लिखा है छह सौ प्लस चालीस प्लस सात और एक सौ बावन को लिखा है सौ प्लस पचास प्लस दो। इन दोनों को संख्याओं को हम आपस में जोड़ेंगे, सात प्लस दो नौ, जीरो की जीरो, चार प्लस पाँच नौ, कितने हो गए चालीस प्लस पचास नब्बे। इसी प्रकार छह सौ प्लस सौ जोड़े तो कितने हो गए सात सौ, सात सौ में नब्बे जोड़ा सात सौ नब्बे और सात सौ नब्बे में नौ जोड़ा तो कितना हो गया सात सौ निन्यानवे। तो छह सौ सैतालीस प्लस एक सौ बावन का योग आया है सात सौ निन्यानवे। चौथा सवाल है चार सौ बासठ प्लस तीन सौ सत्ताईस, इनको हमें जोड़ना है, पहले विस्तारित रूप में लिखेंगे। चार सौ बासठ को लिखा चार सौ प्लस साठ प्लस दो, इसी प्रकार तीन सौ सत्ताईस को तीन सौ प्लस बीस प्लस सात। अब देखिए यहाँ पर दो प्लस सात, यहाँ देखो दो प्लस सात का योग हुआ नौ और साठ प्लस बीस का योग कितना हो गया अस्सी और चार सौ प्लस तीन सौ जोड़े तो कितने हो गए सात सौ, सात सौ प्लस अस्सी प्लस नौ जोड़े तो सात सौ उन्नीवासी। इस तरह से हमने चारों सवाल विस्तारित करके हल कर लिए। अब हम देखते हैं अगला सवाल, तीसरा सवाल देखो, हल कीजिए। तीन सौ पच्चीस प्लस एक सौ पचास प्लस जीरो, इन तीनों को जोड़ेंगे तो ये तीन सौ पच्चीस में एक सौ पचास जोड़े तो कितने हो गए चार सौ पिचहत्तर। एक सौ पचास प्लस पचास प्लस तीन सौ, तो एक सौ पचास और पचास जोड़े तो दो सौ, दो सौ में तीन सौ जोड़े तो कितने हो गए पाँच सौ। सौ प्लस दो सौ प्लस तीन सौ, तो तीनों का योग कितना हो गया छह सौ। एक सौ पच्चीस प्लस एक सौ पिचहत्तर प्लस पैंसठ, इन तीनों का योग आया है तीन सौ पैंसठ।
एक बस ने अपनी यात्रा ए से प्रारंभ की और विभिन्न स्थानों से होते हुए एफ़ तक पहुँची। इस यात्रा को नीचे दर्शाया गया है। ए से एक बस चली, दूसरा स्थान है बी, तीसरा स्थान सी पे पहुँची, सी से डी पर, डी से ई पर और ई से लेकर एफ़ तक वो बस उसने विभिन्न स्थानों पर यात्रा की। तो यहाँ देखिए ए से लेकर बी जो दूरी तय की थी वो 370 थी, बी से लेकर सी तक की दूरी 410, सी से लेकर डी डी तक 210 किलोमीटर और डी से लेकर ई तक 540 किलोमीटर और ई से लेकर एफ़ तक तीन आठ सौ तीस किलोमीटर की यात्रा तय की। इस प्रश्न को देखकर यहाँ देखो हमें दो सवाल हल करने हैं। तो पहला सवाल हमसे पूछ रखा है ए से डी तक बस ने कुल कितनी दूरी तय की। यहाँ से ए से बी, बी से सी और सी से लेकर डी, यानी कि ए से लेकर डी तक की जो दूरी है वो उस बस ने कुल कितनी तय की। तो ये 370 प्लस 410 प्लस 210, इन तीनों को हम आपस में जोड़ेंगे तो हमारे पास आ जाएगा 990। अगला है ख, इसी में ए से लेकर एफ़ तक जाने में बस ने कुल कितनी दूरी तय की। टोटल पूरी ए से लेकर B, C, D, E, F, F तक यहाँ तक कुल कितनी दूरी तय की है तो 370 प्लस 410 प्लस 210, 540 प्लस 830, इन तीन एक दो तीन चार पाँच, पांचों को जोड़ेंगे तो आएगा 2360 किलोमीटर। इस तरह से हमने कार्यपत्रक 22 हल किया है। अब हम अगला कार्यपत्रक 23 हल करेंगे अगले वीडियो में।